हेलो इस्टुडेंट्स, आई जोती, वेलकम यू अल ऑन इस्टेडी अड़्डा चैनल, आज हम लोग करने वाने हैं, क्लास फेट, ईवियस, चैप्टर नुमर टू, अजने एक चामर से स्टोरी से क्विज, इससे पहले हम इसकी एक्स्प्लेनेशन का वीडियो डाल चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर के देख सकते हैं, अब स्टार्ट कर लेते हैं क्विज को, इसका जो राइट आंसर है, वो है ऑप्शन नमर थ्री, इसको टीथ भी कहते हैं, अब देख लेते हैं, नेक्स्ट कुश्चिन को, कुश्चिन नमर टू, एट फिच अफ दीस प्लेसे, एट फिच अफ दीस प्लेसे, एट आंसर हैं, अप्शन नमर थ्री, इन असर्कस, इन असर्कस में अनिमल्स को, यूमन्स के इंटर्टीनमेंट के लिए रखा जाता है, अब देख लेते हैं, नेक्स्ट कुश्चिन को, इन में से कौन सा अनिमल ऐसा है, जिसको, एक्स के लिए रखते हैं, अप्शन सार्थ, एंट, प्रोस, पैरट, पिकॉक, इन राखते हैं, इन असर्कस, एक्स के लिए रखते हैं, अनिम्ट्रीनमेंट के लिए आठ्टीनमेंट को, इंडिया में टू थाउजन फिफ्टी काइट्स के स्नेक पाई जाते हैं बट उनमें से फोर टाइप्स के स्नेक ही बहुती पॉजनस होते हैं बच्चो अगर हम पूरी दुनिया के बात करें न तो लगभग 2500 काइट्स के स्नेक पूरे वर्ण में पाई जाते हैं लेकिन पॉजनस स्नेक उसमें से बहुत कम होते हैं ऐसी ही इंडिया में 4 टाइप्स के स्नेक ऐसे होते हैं जो बहुत ही पॉजनस होते हैं वो कौन-कौन से हैं तो वह हैं अफाई, खरे, दुबोईया और कोब्रा अब देख लेते हैं नेक्स्ट कॉस्चिन को इसका जो राइट आंसर है वो है अफाई अब देख लेते हैं नेक्स्ट कॉस्चिन को क्वेश्य वो कॉस्चिन आप शीण लेख जो अफ़ो चीज बॉच्चिन को इस हैं आपन। स्नेक चाहर्म है झाहर्म लाओ इंप लिएज पोई लिए खरेहिए Option number 4, no one can catch and keep snakes जो government ने सापों की रक्षा के लिए कानून बनाया है तो वो क्या है, उसके according कोई भी सापों को ना तो पकड़ सकता है ना ही उनको अपने पास रख सकता है Option number 4 is correct अब देख लेते हैं next question को Question number 7, which part of a snake is called fangs? Its teeth, its eyes, its skin, its woman Right answer is its teeth इसके teeth को fangs भी कहा जाता है Now let's see the next question Question number 8, from which substance Is the medicine for snake bite is formed? सापों के काटने की दवाई किस चीज से बनाई जाती है? Options है milk, oil, neem leaves, snake poison इसका जो राइट अंसर है, वो है snake poison Snake poison से सापों के काटने की दवाई बनाई जाती है Now let's see the next question Question number 9, which of the following venomous snake is found in India? माम बास, bush viper, russell viper, boya constructor इसका जो राइट अंसर है, वो है russell viper ये इंडिया में पाया जाता है Now let's see the next question Question number 11, what was gifted to the daughters in आरेनाथ's family for their weddings? Options are cows, snakes, horses, money Right answer is option number 2, snakes आरेनाथ की family में जब daughters की marriage होती है तो वो लोग marriage में snakes गिफ्ट देते है Now let's see the next question Question number 12, which animal dances when bean is played? जब bean बस्ती है, तो कौन सा animal dance करता है? Options are crocodile, snake, buffalo, deer Right answer is snake Now let's see the next question Why are snakes called farmer's friends? सापो को किसानों का दोस्त क्यों कहा जाता है? Options are because they guard farms, because they eat rats, because they provide fertilizers, because they are very familiar That answer is because you want to takerenaline nuns दोस्त का जाता है इसका right answer क्या है? क्योंकि वो चूआ को खाते हैं और चूहे क्योंकि सारी फसल को बरबात कर देते तो इसलिए साफों को किसानों का दोस्त कहा जाता है क्योंकि खेत में अगर साफ journeys को होते हैं Now, let's see the next question. Question number 14. What did Araynaath and his family get in exchange for the medicines they made? Araynaath और उसकी family को दवाईयों के बदले में क्या मिलता है? Options are money and food grains, silver and gold, shoes and clothes, love and care. Right answer is money and food grains. Now, let's see the next question. Naagumfun designs are used in the Rangoli and Embroidery in the state. आपको यहाँ पर state का नाम बताना है कि Naagumfun जो डिजाइन होते हैं वो Rangoli में कौन से राच्च में प्रियोग किये जाते हैं? Rangoli और कढ़ाई में. गुजरात, हुत्यप्रदेश, करनाटका और पंजाब. Right answer is गुजरात. Now, let's see the next question. Which dance form have movements similar to snake movement? कौन सी ऐसी dance form है जिसमें इस तरह से साप movement करता है उसी तरह के movement किये जाते हैं? Options are कत्थक, भांगरा, काल बेलिया, all of these. इसका जो right answer है, वो है काल बेलिया. आपने देखा होगा, जो काल बेलिया होते हैं, वो जैसे snake movement करते हैं, उसी तरह का movement करते हैं. और भच्चों, जो काल बेलिया dance होता है न, वो राजस्थान की एक tribe करती है, राजस्थान की एक जन जाती करती है. और जो कत्थक होता है, वो यूपी का अन लगते हैं, और भांगरा तो आप सब जानते हैं, वो पंजाब का एक dance form है. बच्चों, इस चैप्टर में हमने जाना, कि सारे स्नेक जो होते हैं, वो poisonous नहीं होते, और स्नेक चामस के बारे में, जो एक गलत धारना समाज में फैली हुई है, कि वो सापो को पकड़ करके उनको परेशान करते हैं, तो ऐसा बिलकुल नहीं है. वो लोग सापो की बहुत केर करते हैं, और फॉरिस्ट से कई तरह की दवाईयां भी बनाते हैं, जो लोगों के बहुत काम में आती हैं, तो इस चैप्टर से हमको ये पता चला, कि हमको हर तरह के सापो से डरने की जरूरत नहीं होती. इंडिया में अल्ली फोर टाइप्स के स्नेक्स ही हैं, जो की पॉईजनस होते हैं, और जो स्नेक्स होते हैं, वो फार्मस के फ्रेंड भी होते हैं. आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी होते हैं, इसको लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जो लोग चैनल पर नहीं हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, थैंक्स फो वाचिंग आई होते हैं.